दोस्तों, ठंडी का मौसम आते ही घर में अक्सर या बच्चे हो या बूढ़े हो, किसी को भी घर में ठंडी लगने से सर्दी लग जाती है और उसकी वजह से जुकाम होने लग जाता है, नाक बहुत ज़्यादा बहने लग जाती है और कई बार तो इतनी ज़्यादा ठंड लग जाती है कि लगातार छींकें आने लग जाती हैं। तो आज के वीडियो में हम एक ऐसी चीज़ बनाएंगे दोस्तों जिसको लेने से एकदम ही आपको आराम पड़ जाएगा इस प्रॉब्लम में। घर में किसी को भी आप दे सकते हैं, चाहे बच्चे हो या बड़े। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में दोस्तों आपने लेनी है दो खाने के चम्मच जितनी सूजी। इसको स्लो फ्लेम पे चलाते हुए आपने भूनना है जब तक आप देखेंगे इसका थोड़ा कलर ना चेंज हो जाए और इसमें थोड़ी खुशबू ना आने लग जाए। दोस्तों ये जो मैं आपको बनाना बता रही हूँ ये दादी नानी का आजमाया हुआ नुस्खा है। पहले जब घर में किसी को ठंड लग जाया करती थी और किसी को ऐसे सर्दी लग जाती थी और नाक बहने लग जाती थी तो ये बना के दिया जाता था और इससे बहुत ही ज़्यादा फर्क पड़ता है दोस्तों। यकीन माने बनाना तो एकदम आसान है और सिंपल चीज़ें हैं इसमें और इसको लेते ही इमीडिएट आराम पड़ जाता है। बस दोस्तों जब आप देखें सूजी का कलर कुछ इस तरीके से हो जाए, आप देख रहे हैं ना हल्का ब्राउन सा हो गया, बस ऐसे हो जाए और इसमें आपको खुशबू भी आने लग जाएगी। इस स्टेज पे आपने इसमें आधा कप के करीब डालना है पानी और साथ ही दोस्तों आपने इसमें डालना है गुड़। गुड़ पाउडर डाल सकते हैं आप या गुड़ का डेला भी अगर आपके पास है उसको भी आप चॉप करके डाल दें। जितनी आपने सूजी ली है उतना ही आपने गुड़ पाउडर डालना है। और हाँ दोस्तों, गुड़ जो आप यूज़ कर रहे हैं वो आपने देसी वाला गुड़ लेना है, आसानी से मिल जाता है मार्केट में। गुड़ के तो दोस्तों वैसे ही इतने फायदे होते हैं और ठंड में तो खासकर गुड़ खाना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, आपको अंदर से बहुत ही ज़्यादा ताकत देता है। बस इसको स्लो फ्लेम पे आपने चलाते हुए दो मिनट करीब आपने कुक करना है। बस दो मिनट ऐसे कुक करने के बाद दोस्तों आपने इसमें डाल देने हैं आठ दस के करीब कुटे हुए बादाम और इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद बस आपने तीन चार मिनट ऐसे कुक करना है। बहुत ज़्यादा इसको आपने सुखाना नहीं है पानी को, बस थोड़ा ऐसे शीरा सा रहना चाहिए, जैसे आप शीरे वाला हलवा बनाते हैं आप समझ लीजिए कि बस वैसे ही आपने बनाना है। खाने में भी ये पूरा एक हलवे की तरह ही लगेगा, बहुत ही टेस्टी भी लगता है खाने में। बस दोस्तों कंसिस्टेंसी इतनी आपने रखनी है, आप देख रहे हैं ना जैसे मैं करची से आपको अभी चला के दिखा रही हूँ, ये थोड़ा फ्लोइंग होना चाहिए, पूरा आपने नहीं सुखाना पानी को, बस इससे ज़्यादा और कुक नहीं करना आपने। देखिए कितनी झटपट से ये बन जाता है। आप देख सकते हैं दोस्तों ये एक कटोरी जितना बन के तैयार हुआ है। बस इतनी ही क्वांटिटी आपने बनानी है और गरम-गरम इसको आपने देना है। घर में जिसको भी ठंड लग रही है, सर्दी लग गई है, खांसी हो रही है या जुकाम हो रहा है, आप ऐसे बना के दें। आप देखेंगे इसको लेते ही इमीडिएट ये सारी चीज़ों में आराम पड़ जाएगा। जो ठंड की वजह से जुकाम हो रहा है, najla हो रहा है, आप इसको बना के ट्राई करें। फिर मैं आपको मिलूंगी नई वीडियो में नई रेमेडी के साथ। Bye bye.